Welcome to Shreeji food. आज हम बनाएँगे Potato Starch, जिसे आप होममेड आरारोट भी बोल सकते हैं। उसे बनाना बहुत ही इजी है और आप इसे हर तरह की ग्रेवी या सूप को थिक करने के लिए या कोई भी फराली रेसिपी बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए उसे किस तरह से बनाना है वो हम देख लेते हैं।
हर रोज़ इस तरह की नई नई रेसिपी सीखने के लिए मेरे चैनल को SCBRIBE करना ना भूलें और बाजू में दिए गए इस बेल आइकॉन पे क्लिक कर दे ताकि मेरे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।
Potato Starch या घर पे आरारोट बनाने के लिए इस तरह से पहले आलू की वेफर्स बना ले और उसे पूरी रात ऐसे ही रहने दे। सुबह में वेफर आप निकाल लोगे तो जो पानी आप निकालोगे उसमें नीचे इस तरह से वाइट पाउडर जैसा आपको मिलेगा। तो हो सके उतना मैक्सिमम पानी आपको निकाल लेना है और बाद में ये वाइट पाउडर आपको एक थाली में या प्लेट में ले लेना है और ऐसे ही इसे दो दिन सूखने देना है। आप इसे दो दिन घर पे ही रखोगे तो ये इस तरह से सूख जाता है, इसे धूप में रखने की ज़रूरत नहीं है। मैंने हाथ से इसे थोड़ा अलग कर लिया है। अब मिक्सी के छोटे जार में इसे क्रश करना है। क्रश कर लेने से अगर इसमें आलू के जो भी छोटे-छोटे टुकड़े थे वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाएंगे। ये ग्राइंड हो चुका है। अब इसे छान लेना है। तो हम जो मैदा छानने के लिए जो छन्नी यूज़ करते हैं वो हम यूज़ करेंगे और इसे छान लेंगे। आप देख सकते हैं आलू के छोटे-छोटे टुकड़े निकल चुके हैं और पाउडर बहुत ही अच्छी तरह से बनकर रेडी हो चुका है। इसे बाउल में ले लेते हैं। अब हमारा Potato Starch या होममेड आरारोट रेडी है। आप इसे कोई भी फराली रेसिपी बनाने के लिए या सूप या ग्रेवी को थिक करने के लिए यूज़ कर सकते हो और आप इसे एयरटाइट डिब्बे में भरकर फ्रीज में छः से आठ महीने तक स्टोर कर सकते हैं। हम जब पाँच, पाँच किलो की आलू की वेफर बनाते हैं उसमें से पचास से साठ ग्राम जितना इस तरह से आरारोट बनकर रेडी होता है। उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी।